Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Rajasthan staff selection board Jaipur RSMSSB की न्यू रिक्रूटमेंट Notification के फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो वैकेंसी इनवाइट की गई है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा, वो है आपके कनिष्ठ अभियंता संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 2020, मतलब जेई पोस्ट के लिए यहाँ पर वैकेंसी जो आपकी निकाली गई है उसका ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। इसके लिए फ्रेंड्स आपको आना होगा राजस्थान सिंगल साइन ऑन की वेबसाइट पर यदि आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं। और इसके लिए जो फ्रेंड्स आपको आपकी जो एस एस ओ I D है या फिर यूज़र नेम और पासवर्ड आपको यहाँ पर लिखना है और आपको यहाँ से लॉगिन करना है अप्लाई करने के लिए। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होता है। रजिस्ट्रेशन करना बहुत इजी है, आपको इस रजिस्ट्रेशन टैब पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सिटीजन पर ही क्लिक रहने देना है। अब आप यहाँ पर जन आधार, भामाशाह, फेसबुक या गूगल किसी की भी मदद से लॉगिन कर सकते हैं। और लॉगिन करने के बाद आप अपना पासवर्ड जनरेट करेंगे और पासवर्ड जनरेट करने के बाद आप इसमें आपकी जो एस एस ओ I D है वो आपकी रजिस्टर मेल आईडी पर सेंड कर दी जाएगी। मैं जो आपका मोबाइल है उस पर भी आपको सेंड कर दी जाएगी। तो आप इनमें से किसी भी पर भी क्लिक करके डायरेक्टली इसमें एस एस ओ I D अपनी बना सकते हैं। अगर आप जीमेल आईडी यूज़ करते हैं तो जीमेल से कीजिए, अगर आप आधार से करते हैं तो आधार से कीजिए, भामाशाह से करते हैं तो भामाशाह से कीजिए। अब ये आपके ऊपर डिपेंड है आप किससे इसमें रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं। तो जो भी आप यहाँ सेक्शन जैसे सेलेक्ट करेंगे उसके बाद उसको यहाँ पर उसका आधार नंबर या एनरोलमेंट नंबर आप डालेंगे, नेक्स्ट करेंगे, उसके बाद अपना जो एस एस ओ I D है वो आप जनरेट कर लेंगे। बात करते हैं एक बार जनरेट करने के बाद एस एस ओ I D आपको इसके होम पोर्टल पर आना है, एस एस ओ I D आपको यहाँ फिल करनी है, पासवर्ड आपको फिल करना है और इसके बाद जो एक कैप्चा कोड है वो आपको यहाँ पर फिल करना है और उसके बाद लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का पोर्टल ओपन होगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रिक्रूटमेंट पोर्टल का। अगर ये नहीं मिलता है तो आपको एक अदर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे और देख सकते हैं सारे आइकन आपके सामने एक्टिवेट हो जाएंगे। इन आइकन में से आप रिक्रूटमेंट पोर्टल को सेलेक्ट करेंगे। रिक्रूटमेंट पोर्टल को सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर लॉगिन करना है और यहाँ पर आपको एक वैकेंसी मिलेगी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट ऑफ JEn 2020। तो ये जो ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट है इसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर वैकेंसी मिल जाएगी और माई एप्लीकेशन में आपने जिन जिन एप्लीकेशन के लिए अप्लाई किया है उनकी डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाती है। यहाँ पर फ्रेंड्स क्लिक करेंगे आप सप्लाई नाउ वाले सेक्शन पर और इसके बाद आपको यहाँ पर जो है पोस्ट सेलेक्ट करनी होगी। तो फ्रेंड्स जैसा आप यहाँ देख रहे होंगे जूनियर इंजीनियर की जो वैकेंसी है वो आपको यहाँ देखने को मिल जाती है। आप अपने अकॉर्डिंग इनमें से जो भी पोस्ट को, जिस भी डिसिप्लिन को आप सेलेक्ट करना चाहें वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो आपका फॉर्म है ये एक्टिवेट हो जाएगा और सबसे पहले आपको यहाँ पर देना है आपका नाम। तो फ्रेंड्स आपका जो भी नाम है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं, पूरा नाम, आपके पिता का नाम आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। इसके बाद आपकी जो माता का नाम है, मदर नेम है, वो आप यहाँ फिल कर देंगे। इसके बाद है यहाँ पर जेंडर ऑप्शन, आपका जेंडर आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद है आपकी डीओबी ऑप्शन, तो आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप इस कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट कर सकते हैं। ये सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो आपकी एज है 1 जनवरी 2021 को ये काउंट होकर आ जाएगी। आपकी जो भी कैटेगरी है, जनरल है, एमबीसी है, ओबीसी है, एससी, एसटी, शहरिया, आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं। और ये ध्यान रखिएगा अदर स्टेट कैंडिडेट सिर्फ जनरल ही चूज़ करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर एससी या एसटी कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पर जैसे ही आप अपना एड्रेस सेलेक्ट करेंगे उसके बाद फ्रेंड्स ऑटोमेटिक आप जनरल में ही काउंट हो जाएंगे। तो ये आपके ऊपर है, आप अपनी कैटेगरी ओरिजिनल भी सेलेक्ट कर सकते हैं अदर स्टेट कैंडिडेट। बाकी राजस्थान के कैंडिडेट अपनी जो ओरिजिनल कैटेगरी है वो ही सेलेक्ट करेंगे। जनरल कैंडिडेट के लिए फ्रेंड्स ईडब्ल्यूएस का ऑप्शन आता है, यदि आप इसमें आते हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं तो इसमें नो कर सकते हैं। पीएच कैंडिडेट यदि आप हैं तो यहाँ पर किस कैटेगरी में है वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं और इसके बाद यहाँ पर सब कैटेगरी आप बता सकते हैं। नहीं तो फ्रेंड्स अगर मान लीजिए आप नहीं हैं तो आप यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा नॉट एप्लीकेबल का, आप इस पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर है रिलीजन का, तो आपका जो भी रिलीजन है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मैरिटल स्टेटस वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि फ्रेंड्स आप यहाँ पर जो देख सकते हैं सारे ऑप्शंस आपके बंद हैं, पर यहाँ पर अगर आप मैरिड करते हैं या कोई अदर कैटेगरी करते हैं तो स्पाउस नेम मतलब पत्नी का नाम या पति का नाम आप चूज़ कर सकते हैं। एक से अधिक जीवित पति या पत्नी है तो यस या नो कर सकते हैं। और यहाँ पर मेनली आप नो ही रहने दें, ज़्यादा बेटर आपका रहेगा। फिर भी अगर यस रहता है तो आप यहाँ पर डिटेल को दे सकते हैं। दहेज आपने लिया है नहीं लिया है उसके बारे में आपको बताना है और बच्चों की संख्या आपको बतानी होगी। तो बच्चों की संख्या के लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जीरो और जीरो यहाँ पर दिया गया है, मतलब एक छः दो हज़ार दो से पहले। तो यहाँ पर अगर 2002 से पहले कोई बच्चा है आपका तो एक या दो जो भी बच्चा है वो उसके नंबर दे सकते हैं और उसके बाद अगर कोई बच्चा है तो उसकी डिटेल आप यहाँ दे सकते हैं। तो टोटल यहाँ पर आपका आ जाएगा। मान लीजिए आपके 2002 के बाद कोई एक बच्चा है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक एक हो जाएगा। पहले भी एक है तो आप इसमें एक लिखेंगे, दो यहाँ पर हो जाएगा। तो आपके अकॉर्डिंग जितने आपके बच्चे हैं वो उसकी डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग आप आगे पीछे करके उसको यहाँ पर फिल कर सकते हैं। इसके बाद है आपका मोबाइल नंबर, तो आपका 10 डिजिट का जो मोबाइल नंबर है वो आप यहाँ पर फिल करेंगे और आपकी मेल आईडी आप यहाँ पर फिल करेंगे। मेल आईडी ऑटोमेटिक आ गई है क्योंकि हमने जो एसएसओ प्रोफाइल है वो हमने मेल आईडी से ही बनाया था। इसके बाद है आप राजस्थान के टीएसपी एरिया, शेड्यूल एरिया से आते हैं नहीं आते हैं, यदि आते हैं तो यस कीजिए और नहीं आते हैं नो कीजिए। सिर्फ ओनली वही कैंडिडेट जो टीएसपी एरिया से आते हैं वही यस करेंगे, नॉन टीएसपी एरिया या फिर अदर स्टेट कैंडिडेट यहाँ पर नो ही रहने देंगे। इसके बाद है आपका एड्रेस सेक्शन, तो आपका जो भी पूरा एड्रेस है वो आप इस सेक्शन में लिख सकते हैं, मल्टीपल लाइन में एंट्री कर सकते हैं। आपका जो भी स्टेट है, आप जिस भी स्टेट के निवासी हैं वो आप चूज़ कर लेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं है। इसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट चूज़ कर लेंगे, आपकी जो सिटी है वो आप यहाँ मेंशन कर देंगे। आपका पिन कोड आप यहाँ पर फिल कर देंगे और यदि आपका कॉरेस्पॉन्डेंस और परमानेंट सेम है, सेम एज पर आप क्लिक कर देंगे। यदि अलग-अलग है आप मैनुअल एंट्री भी इसकी कर सकते हैं। इसके बाद है नेक्स्ट ऑप्शन, तो आप इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद है आपका डोमिसाइल डिटेल। तो सबसे पहले नेशनलिटी आपको चूज करनी है, आपका जो सेम गृह जिला है या जहाँ के आप निवासी हैं वो आप सेलेक्ट करेंगे, आपका होम डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, गृह ब्लॉक अगर आपका लगता है तो वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, तहसील आप सेलेक्ट कर सकते हैं, विलेज अगर आप विलेज में रहते हैं तो भी आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मेनली जिसमें स्टार है वो आपको कम से कम फिल करना होगा और बाकी जो आपका एड्रेस में जो भी एप्लीकेबल ऑप्शन है वो आप चूज कर सकते हैं। यदि आप सेटल्ड है इंडिया में किसी अदर कंट्री से तो यस करके यहाँ पर उस कंट्री का नाम बता सकते हैं, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे। इसके बाद जो स्पेशल कैटेगरीज हैं इसमें आपको डिटेल देनी है, जैसे आप एक्स सर्विसमैन हैं, यदि हैं तो यस करके सर्विस टाइप आप यहां से चूज कर सकते हैं, नहीं तो नो करेंगे। यदि आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं तो भी यस कर सकते हैं और यहां से आप नेशनल हैं या इंटरनेशनल खिलाड़ी हैं उसकी सेलेक्ट करके उसकी जो डिटेल है टूर्नामेंट की, आपके मेडल का प्रकार क्या है उसकी जानकारी आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद है यहाँ पर मौजूदा सरकारी विभाग या सार्वजनिक उपक्रम कर्मचारी अगर आप हैं तो यस या नो करके यहाँ पर उसका आंसर दे सकते हैं। एनसीसी कैडेट हैं तो कब से कब तक रहे हैं तो यस करके आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, नहीं तो इसमें भी आप नो रहने देंगे। यदि फ्रेंड्स आप यहाँ पर भूतपूर्व कैदी हैं तो भी आप यस या नो कर सकते हैं। मौजूदा राज्य सरकार के स्थायी कर्मचारी हैं तो भी यस या नो कह सकते हैं। और यदि आपकी पारिवारिक आय ढाई लाख से कम है तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप यस कर देंगे और यहाँ पर भी यस करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स आप आगे प्रोसेस कर सकते हैं। पर आपको बाद में आय प्रमाण पत्र शो करना होगा जो कि ये बताएगा कि आपकी पारिवारिक आय ढाई लाख से कम है। इस चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। यदि नहीं है आप यहाँ पर नो भी कर सकते हैं। इसके बाद है अतिरिक्त श्रेणी, इनमें से किसी भी कैटेगरी में अगर आप एलिजिबल हैं उस पर क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो इनको ब्लैंक छोड़िए और क्लिक कीजिए नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर। यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन डिटेल है इसके लिए आपको सबसे पहले इस क्वालिफिकेशन के ऊपर वाले सेक्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर है सेकेंडरी की डिटेल। तो सबसे पहले आप यहाँ सब्जेक्ट ग्रुप दे सकते हैं, तो आप इसमें ऑल जनरल सब्जेक्ट लिख देंगे टेंथ के लिए, कोई दिक्कत आपको यहाँ पर नहीं होगी। आपके बोर्ड का नाम आप यहाँ पर लिख देंगे। इसके बाद है रोल नंबर, आपका जो भी रोल नंबर है वो आप लिख देंगे। आपका रिजल्ट सीजीपीए है, ग्रेड है, परसेंटेज है वो आप बता सकते हैं। उत्तीर्ण होने का वर्ष क्या है आपका वो आप बता सकते हैं। आपकी परसेंटेज, ग्रेड या सीजीपीए जो भी है वो आप यहाँ लिख देंगे। सेम ट्वेल्थ में फ्रेंड्स अगर आपने ट्वेल्थ यहाँ की है तो सब्जेक्ट ग्रुप में आप यहाँ पर आपका जो भी सब्जेक्ट्स हैं वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। जैसे मैथ आपने दे दिया, उसके बाद आपने फिजिक्स दे दिया, इसके बाद आप अपने सब्जेक्ट को यहाँ पर दे सकते हैं। चाहे तो अपने स्ट्रीम का नाम भी लिख सकते हैं, पर आप सब्जेक्ट नाम लिख देंगे तो भी आपको दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद है आपका बोर्ड का नाम, तो अपने बोर्ड का नाम लिख दीजिए, आपका सेम रोल नंबर लिख दीजिए, आपका परसेंटेज, इसके बाद आपका जो ईयर ऑफ पासिंग है और उसके बाद आपका यहाँ पर परसेंटेज आपको देना है, तो ये आप यहाँ फिल कर सकते हैं। इसके बाद है यहाँ पर डिग्री इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या डिग्री इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर कोई भी ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं।
इसके बाद यहाँ पर सेम आपको सब्जेक्ट ग्रुप देना है। अब सब्जेक्ट ग्रुप फ्रेंड्स इसके लिए बहुत बड़ा होता है, तो अब मेनली आप यहाँ पर जो है एंटर कर सकते हैं। इसकी स्ट्रीम या फिर डिसिप्लिन का नाम है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं, तो वो अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ फिल कर देंगे। अगर सब्जेक्ट ग्रुप अब आपके मेन मेन कोई आप देना चाहें तो वो भी आप दे सकते हैं। इसके बाद है आपका बोर्ड या यूनिवर्सिटी नेम। इसके बाद आपका यहाँ पर रोल नंबर है, तो आपका जो भी रोल नंबर है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद है रिजल्ट का नाम, तो आपका जो भी रिजल्ट है वो आप दे सकते हैं। रिजल्ट अवेटेड है तो आप इसको भी चूज़ कर सकते हैं अगर आपका रिजल्ट नहीं आया है अभी तो। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आपका रिजल्ट आ चुका है तो परसेंटेज, ग्रेड या सीजीपी जो भी है वो आप सेलेक्ट करके यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद इसको आप कोई छेड़ेंगे नहीं, नो ही रहने देंगे और उसके बाद आप यहाँ से इसको नेक्स्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट करने के बाद फ्रेंड्स आपको फोटो एंड साइन अपलोड करना है, तो ये फोटो का ऑप्शन है, ये आपके सिग्नेचर का ऑप्शन है और ये आपके सिग्नेचर नॉर्मल सिग्नेचर का है जो नॉर्मली आप करते हैं। ये है आपके हिंदी का सिग्नेचर। तो यहाँ पर देखिए फोटोग्राफ के लिए आपको साइज़ दिया गया है 50 से 100 के बी और जो सिग्नेचर है आपके दोनों ही इनके लिए साइज़ दिया गया है आपको 20 से 50 के बी। जेपीजी फॉर्मेट में आपको ये अपलोड करनी है और अपलोड करने के बाद इनका जो प्रीव्यू है वो आपको देखने को यहाँ पर मिल जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपके जो फोटो है, सिग्नेचर है और जो आपका जो हिंदी में सिग्नेचर है उसका प्रीव्यू आप यहाँ देख सकते हैं। और प्रीव्यू देखने के बाद आपको नीचे बॉडी मार्क में फ्रेंड्स आपके शरीर पर, हाथ पर, पैर पर, कहीं पर भी कोई भी बॉडी मार्क है आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, नहीं तो आप नो मार्क भी कर सकते हैं। और इसके बाद आप क्लिक करेंगे इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो ये फॉर्म है वो यहाँ तक पहुँच जाएगा, जो कि ऑप्शन है इसके प्रीव्यू का। और प्रीव्यू को वेरीफाई करना बहुत ज़रूरी है। आप आराम से सभी डिटेल को चेक कर सकते हैं और जैसे ही आप इसको यहाँ से आगे प्रोसेस करेंगे, फीस को पे करेंगे, आपका जो एप्लीकेशन नंबर है वो जनरेट हो जाएगा। अभी इसी कंडीशन में यहाँ पर जनरेट नहीं हुआ है, पर बाद में ये आपका जनरेट हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पर डिक्लेरेशन का। आप डिक्लेयर करेंगे और डिक्लेयर करने के बाद अगर आपकी कोई गलती है तो आप इसको अपडेट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है, सभी डिटेल आपने बिल्कुल सही सही यहाँ फिल की है, तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर इस पर पे फी वाले सेक्शन पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से इसको ओके करेंगे। ओके करने के बाद आपके सामने जो डैशबोर्ड है ये आपका ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको जो बेसिक जानकारी है आपके वो आपको मिल जाएगी। आपका जो फीस चार्जेज है वो आपको यहाँ मिलने लगेगा और इसके बाद आप नीचे आकर पे फी वाले सेक्शन पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो ऑनलाइन पेमेंट सिस्टम है ये आपका एक्टिवेट हो जाता है। आप नेट बैंकिंग, एग्रीगेटर या यूपीआई किसी भी माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। आप नेट बैंकिंग चूज कर सकते हैं, एग्रीगेटर को यूज़ कर सकते हैं और कोशिश कीजिए एग्रीगेटर या नेट बैंकिंग के थ्रू पेमेंट करने का और इनमें से आप कोई भी एक ऑप्शन को चूज कर लें, इनमें कोई दिक्कत नहीं है, आप कोई भी ऑप्शन को चूज कर सकते हैं और पे नाउ पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर जो पेमेंट गेटवे है ये ओपन हो जाएगा। आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग किसी भी जो है मोड की वजह से मदद ले सकते हैं। पेमेंट करने के लिए कोई भी ऑप्शन को चूज़ कीजिए और उसके बाद यहाँ पर फ्रेंड्स उस कार्ड की डिटेल को फिल कीजिए और पे नाउ कर दीजिए। पे नाउ करने के बाद फ्रेंड्स आप दोबारा से इसके होम डेस्क पर जा सकते हैं और वहां से इसका जो प्रिंट है वो आप निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे ही आपका ये प्रिंट निकलेगा आपका ये फॉर्म कंप्लीट सबमिट हो जाएगा। और मान लीजिए आप यहाँ पर इसका पेमेंट कर देते हैं पर वहाँ पर आपको इसका एप्लीकेशन नंबर जनरेट नहीं होता है तो थोड़ा वेट कीजिएगा और जैसे ही पेमेंट वेरीफाई होगा आपका जो यहाँ पर फाइनल प्रिंट आउट है और जो एप्लीकेशन नंबर है वो भी आपका जनरेट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में आपको सभी डिटेल बता दी है Rajasthan Staff Selection Board Jaipur की जेईएन का फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए और देखते रहिए A24 knowledge and last thanks for watching.